Hi winners, I hope you all are well. This side rajeev anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ 4 से 5 प्रोजेक्ट के बीच में जो लेटेस्ट अपडेट निकल कर आए हैं, जिसका आप लोग बहुत बेसब्री से हमेशा इंतजार करते हो, उसके बारे में डेडिकेटेड वीडियो शेयर करने आया हूं। इस वीडियो में सबसे पहले xen और लेटेस्ट कमेंट कौन से आए हैं कल रात वाली वीडियो के बाद, उसके बारे में बात करेंगे। दूसरा, LUNC को लेकर और USDC को लेकर क्या नए अपडेट्स हैं उसके ऊपर बात करेंगे। तीसरा, baby dogecoin ने baby doge swap ऑफिशियल जो उनकी वेबसाइट है वहां पर AI को एज अ यूटिलिटी जो यूज किया है उससे क्या इंपैक्ट आने वाला है उसके बारे में बात करेंगे। फोर्थ, xrp का इस टाइम पर सबसे बड़ा बुलिश मोमेंटम चल रहा है। xrp की एक्सेप्टेंस जो है डे बाय डे इंक्रीज हो रही है, स्पेशली अगर मैं बात करूं तो यूएसए में। तो ये 4 मेजर प्रोजेक्ट रहने वाले हैं। इसके बाद bone का क्या इंपैक्ट रहने वाला है और Shibarium नेटवर्क ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। अगर मैं ट्रांजैक्शन या वॉलेट की बात करूं तो 1 मिलियन से ज्यादा हो चुके हैं, लेकिन अल्टीमेटली हम लोगों को bone के अंदर वो रेवेन्यू जनरेशन का सोर्स दूर दूर तक नहीं दिखाई दे रहा। तो इसके बारे में इन वीडियो में पूरी बात करते हैं। कल रात वाली वीडियो में मैंने पूरी कोशिश की है कि xen crypto या xen इकोसिस्टम से रिलेटेड आपका सारे डाउट क्लियर कर सकूं, लेकिन कुछ चीजें फिर भी रह जाती हैं और कुछ कमेंट ऐसे इंटरेस्टिंग आए हैं जिनका आंसर देना बनता है। एक बहुत इंटरेस्टिंग कमेंट यह है कि सर आपको क्या लगता है कि xen की जो पूरी मिंटिंग होनी है वो कब तक होगी, क्योंकि जब तक पूरी मिंटिंग नहीं होगी तब तक बर्निंग का प्रॉपर इंपैक्ट नहीं आएगा। देखिए, अक्टूबर 2022 में जब xen प्रोजेक्ट की स्टार्टिंग हुई थी, आई थिंक इंडिया के अंदर अगर आप इंडियन चैनल्स की बात करो crypto में, तो शायद xen की वीडियो आप लोगों को सबसे पहले मेरे यूट्यूब चैनल पर ही देखने को मिली होगी। रीजन क्या था? फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ crypto और कहीं ना कहीं पर गूगल के बैकएंड आर्किटेक्ट का बहुत बड़ा पीछे नाम, तो मुझे लगा था ये प्रोजेक्ट आने वाले टाइम में हमें एक सस्टेनेबल ग्रोथ डेफिनेटली देगा और ऐसा एग्जैक्टली हो रहा है। लेकिन स्टार्टिंग में जब ये प्रोजेक्ट डेवलप हुआ तो कहीं ना कहीं पर उनके फाउंडर jack levin खुद ऑफिशियल आकर वीडियो में बोल रहे हैं कि it takes 7 to 8 years जैसे bitcoin को टाइम लगा। लेकिन आप ध्यान दीजिए, xen पहली बार जब मार्केट में आया था तब था सिर्फ etheruem चेन पर, देन बीएनबी इंट्रोड्यूस की गई, पॉलीगॉन आई, डोज चेन आई, फैंटम आई। ऐसी आज की डेट में मैं बात करूं तो अप्रोक्स 12 से 13 ग्लोबली ब्लॉकचेन हो चुकी हैं जो xen को लगातार मिंट कर रही है। तो जो 8 साल की जर्नी थी वो एक साल में होती हुई दिखाई दे रही है, स्पेशली जब से xen की मिंटिंग ऑप्टिमिज्म से स्टार्ट हुई है और एक्स वन चेन की भी हम बात कर रहे हैं। तो 8 साल का इतना लंबा जो सफर है उसमें सबसे बड़ा हर्डल है कि 8 साल तक xen की मिंटिंग चलनी है। लेकिन आप ये देखिए, अभी 8 अक्टूबर 2023 ही नहीं आई है और xen की ओवरऑल जो मिंटिंग है वो 48% से ज्यादा हो चुकी है। आने वाले एक साल में अप्रॉक्स ये 90% से ज्यादा हो जाएगी और हो सकता है कि xen जैसे डे बाय डे या मंथ बाय मंथ आप देखते हैं मल्टीपल चेन पर मिंटिंग को स्टार्ट करता है, आने वाले एक साल में अगर xen और 2-3 ब्लॉकचेन पर मिंटिंग को स्टार्ट करता है तो ये शायद पूरा एक साल भी नहीं लगेगा आने वाला जब xen की पूरी मिंटिंग होगी।
अल्टीमेटली जो सप्लाई रहने वाली है वो 383 ट्रिलियन में है, जो ओवरऑल shiba inu की सप्लाई से करंटली कम है। और लेकिन आप ये देखिए, shiba inu और xen में एक बहुत बड़ा कोर डिफरेंस क्या है। एक्स वन चेन या xen ब्लॉक की हम जब बात करते हैं, so Zen as a gas, Zen as a burning mechanism use किया जाता है। तो अल्टीमेटली जब ये 383 ट्रिलियन की सप्लाई प्रॉपर मिंट होगी, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ बर्न ही होना है। और xen इकोसिस्टम में आज की डेट में मल्टीपल प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी ऐड हो चुके हैं, जिनके बारे में पूरी डिटेल मैंने कल वाली वीडियो में आपको बताया है। अब उन सब प्रोजेक्ट का क्या फोकस होगा, उन सब प्रोजेक्ट को अगर आप मिंट करना है so you have to burn Zen. तो अल्टीमेटली एक टाइम फ्रेम है दोस्तों, एक सवा डेढ़ साल का और टाइम फ्रेम xen के साथ है, लेकिन xen सच में एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ crypto को पहले दिन से फॉलो कर रहा है और हमें आने वाले टाइम में एक काफी अच्छा बुलिश मोमेंटम के साथ प्राइस रिटर्न भी डेफिनेटली देगा। दूसरी मैं बात करता हूं जिस प्रोजेक्ट के बारे में हम लोग बहुत बेसब्री से वेट करते हैं, और वो है दोस्तों baby doge coin. रीजन क्या है, baby doge coin इस टाइम पर एक इतना लोएस्ट अमाउंट का टोकन है कि मोस्टली इंडिया में मैं बात करूं तो अप्रोक्स 5 लाख से ज्यादा लोगों ने baby dogecoin को बाय करके रखा हुआ है। रीजन क्या है, एक तो स्मॉल वैल्यू का टोकन है और baby dogecoin की स्टार्टिंग से हाइप थी, इंस्पायरिंग टोकन है डोज कम्युनिटी का, shiba inu का राइवल टोकन भी बोला जाता है। डोज कॉइन ने रिसेंटली बीएनबी चेन के अंदर एक ड्रॉबैक देखी, उस ड्रॉबैक को ओवरकम करके etheruem पर मूव भी किया। बर्निंग के अपडेट्स रेगुलर आते रहते हैं, लेकिन रेगुलर बर्निंग अभी baby dogecoin पर नहीं हो पाती। एक आप लोगों ने लेटेस्ट ट्वीट और भी देखा होगा baby dogecoin में, जहां पर कम्युनिटी खुद बोल रही है कि people are not in a favour of burning baby dogecoin. ऐसा हो नहीं सकता। बट वोटिंग नेगेटिव कैसे हुई, क्योंकि उनका ट्रांसपेरेंट डिटेल उन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर शेयर भी करती है। It means people are not want कि baby dogecoin को बर्न किया जाए, इट इज नॉट पॉसिबल. तो कहीं ना कहीं पर यह एक कंफ्यूजन स्टेटमेंट है, लेकिन इसके बावजूद baby dogecoin ने एक सेकंड मेजर यूटिलिटी जो है वो मार्केट में अब ला दी है, वो है दोस्तों आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। देखिए baby dogecoin का आज एआई में एज अ यूज तो होना शुरू हो चुका है। आप एआई को यूज करके, जैसे बहुत सारी एआई टूल्स आ जा चुके हैं, जैसे चैट जीपीटी है, मिड जर्नी है। अब मिड जर्नी टूल क्या है, आप लोग टेक्स्ट एंटर करते हो, आप इमेजेस बना सकते हो। सेम baby doge ने अपनी एक एआई एप्लीकेशन या एआई टूल लगाए। अब कहने को वो यूटिलिटी और यूज केस बनता है, लेकिन अल्टीमेटली उसका प्राइस पर कोई भी मोमेंटम या इंपैक्ट नहीं आने वाला। रीजन क्या है, एक सबसे बड़ा जो यूज केस और यूटिलिटी होती है वो होती है कि या तो बर्निंग पर इंपैक्ट आए अगर सप्लाई ज्यादा है, या फिर कहीं ना कहीं पर ना वो ट्रांसफर के लिए ट्रांजैक्शन में यूज होना स्टार्ट हो जाए। मतलब अब जब से हम स्वैप की बात करते हैं, अब जब हम स्वैप करते हैं तो अल्टीमेटली baby dogecoin बर्न हो तो कैसा रहे, बट ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता। तो अल्टीमेटली baby dogecoin को बर्निंग का हर्डल है, लेकिन वो कम्युनिटी मुझे आज भी लगता है कि कहीं ना कहीं पर या तो मिसगाइड करती है लोगों को, या फिर proper information official Twitter handle पर शेयर नहीं की जाती।
तो अगर प्रॉपर इंफॉर्मेशन ट्विटर हैंडल पर आए और जिस हिसाब से बर्निंग के अपडेट हम लोग लगातार सुन रहे हैं baby dogecoin के, वो बर्निंग अगर एग्जैक्टली हो रही है तो प्राइस पर इंपैक्ट क्यों नहीं आ रहा? ये जैसा आपके लिए क्वेश्चन बहुत बड़ा है, ऐसा सेम मेरे लिए भी बहुत बड़ा बन जाता है, क्योंकि अल्टीमेटली 100 क्वाड्रिलियन का अपडेट जब से हम लोगों ने सुना है, वी आर वेटिंग कि 100 क्वाड्रिलियन का बर्निंग अपडेट प्रॉपर हो और सप्लाई 420 रहे, जो कॉइन मार्केट कैप और कॉइन गेको अप्रूव भी कर चुके हैं कि baby dogecoin की सप्लाई में कोई भी इंपैक्ट नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी अगर 100 क्वाड्रिलियन बर्न सच में हुआ है baby dogecoin में तो उसका इंपैक्ट क्यों नहीं आया? baby dogecoin इधर से यूटिलिटी और यूज केस पे काम भी कर रहा है, लेकिन प्राइस में कोई भी मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा। अब हो सकता है कि baby dogecoin जिस हिसाब से यूज केस और यूटिलिटी पर डे बाय डे काम कर रहा है, स्ट्रॉन्ग बना रहा है अपने प्रोजेक्ट को, नेक्स्ट बुल रन में हमें एक इंपैक्ट डेफिनेटली देखने को मिले। अल्टीमेटली baby dogecoin का जो फोकस है इस टाइम पर वो ये है कि वो अभी भी बर्निंग के बारे में प्रॉपर न्यूज कम्युनिटी को नहीं देता है और बर्निंग ही इस टाइम पर सबसे बड़ा हर्डल बना हुआ है। तो अगर baby dogecoin रेगुलरली प्रॉपर तरीके से बर्निंग पर फोकस करे तो हमें एक अच्छा रिटर्न मिलेगा। तब तक baby dogecoin में मुझे नहीं लगता कि रिटर्न मिलेगा। हाँ, दूसरा रीजन ये हो सकता है कि baby dogecoin एक ऐसा स्ट्रॉन्ग यूज केस या यूटिलिटी डेवलप करे जिससे अल्टीमेटली baby dogecoin एक डिफ्लेशनरी प्रोजेक्ट बने। अल्टीमेटली इसको आप दूसरे वे में समझे तो हमें सप्लाई को ही रिड्यूस करवाना है या करना है। तो कम्युनिटी को एटलीस्ट एक प्रॉपर तरीके से एक रेगुलर इंटरवल पर अगर प्रॉपर baby dogecoin ने अपना बर्निंग पोर्टल लगा बनाया है तो डेफिनेटली हमें बर्न होता दिखाई दे और उसका regular update coin market cap पर दिखे, तब baby dogecoin को लिस्टिंग भी मिलेगी, लिक्विडिटी भी स्ट्रांग होगी और baby dogecoin हमें कहीं ना कहीं पर प्राइस मोमेंटम में भी अच्छा बढ़ता हुआ दिखाई देने वाला है। तीसरे प्रोजेक्ट की बात करते हैं, shiba या फिर bone. Shibarium नेटवर्क ऑलरेडी आ चुका है मार्केट में, लेकिन फिर भी shiba के प्राइस में कोई मोमेंटम नहीं है। दूसरा, bone का प्राइस लगातार डाउन जाता जा रहा है। देखा जाए तो एक अपॉर्चुनिटी बना हुआ है, लेकिन अपॉर्चुनिटी भी कब तक? अगर bone एक लेयर टू स्केलिंग सॉल्यूशन का प्रोजेक्ट है तो अल्टीमेटली bone का प्राइस लगातार डाउन क्यों आ रहा है? ओवरऑल ग्लोबल crypto मार्केट में मैं देखूं तो पूरा डाउनफॉल ही चल रहा है। चाहे आप xrp की बात करें, डोज की बात करें, पोलका डॉट की बात करें, अवलांचे की बात करें, पॉलीगॉन मैटिक की बात करें, एआरबी की बात करें, स्पेशली फादर और अंकल bitcoin और etheruem की भी बात करें, all are down. Reason bullish news है लेकिन प्राइस पर इंपैक्ट नहीं है। उसका सबसे बड़ा एक डाउनफॉल यह भी हो सकता है दोस्तों, एफटीएक्स नवंबर 2022 में वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट एक्सचेंज का इतना बड़ा स्कैम होना, आज भी वो असेट्स कहीं ना कहीं पर 4 बिलियन डॉलर, 7 बिलियन डॉलर और कई बार तो ट्वीट्स में देखने को मिलता है कि वो असेट्स टोटल 16 बिलियन डॉलर की है। अब वो मूव हो रही है, ट्रांसफर हो रही है, सेल हो रही है, ये कंफ्यूजन मार्केट में बनी हुई है। इससे कहीं ना कहीं पर आज भी प्राइस डाउनफॉल में आपको डेफिनेटली दिखाई देगा। और जिस हिसाब से मैंने 4-5 दिन पहले एक bitcoin पर भी वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने आपको बताया था कि अक्टूबर के मिड तक भी जो चार्ट एनालिसिस है bitcoin का वो भी बता रहा है कि bitcoin के अंदर एक बार रिवर्सल डेफिनेटली आएगा, एक बार bitcoin दोबारा से डाउन आएगा, उसके बाद धीरे धीरे bitcoin अबव होना स्टार्ट होगा। क्योंकि when we are talking about November side, November, दिसंबर और अप्रैल जो 2024 का टाइम है वो डेफिनेटली bitcoin हॉल्विंग का टाइम है, तो उस टाइम तक हमें अल्टीमेटली एक बहुत बड़ा पॉजिटिव बुलिश मोमेंटम दिख भी सकता है। सो ओवरऑल अब आपको यह देखना है कि जब crypto मार्केट बढ़ती हुई दिखाई देगी तो आपको सभी प्रोजेक्ट बढ़ते हुए दिखाई देंगे जो सस्टेनेबल ग्रोथ के साथ मार्केट में इस टाइम पर ऑन गोइंग डेवलपमेंट कर रहे हैं।
दोस्तों crypto मार्केट के अंदर यह सबसे इंपॉर्टेंट फेस है पेशेंस रखने का। पूरे की पूरी मार्केट में बेस्ट और पॉजिटिव सिग्नल्स आ चुके हैं, चाहे स्पॉट ईटीएफ bitcoin की बात करें, bitcoin के एक्सचेंज से फंड ट्रांसफर होने की बात करें, सेल्फ कस्टडी की बात करें जो नवंबर 2022 से रेगुलर ट्रेंड में चल रही है, इधर से bitcoin हॉल्विंग 2024 सबसे इंपॉर्टेंट फेस। उस टाइम पर डेफिनेटली हमें इन सभी प्रोजेक्ट के अंदर एक बुलिश मोमेंटम डेफिनेटली दिखाई देगा जो ऑलरेडी अपनी ग्रोथ के लिए लगातार काम कर रहे हैं। इसके बाद अगर आप बात करो तो Avive में latest proof of digital footprint जो Avive की नई यूज केस है, आप लोगों ने आई थिंक मिंट कर लिया होगा और आपके Avive प्रोफाइल की ऐप के अंदर भी प्रॉपर वो दिख रहा होगा। अगर नहीं किया तो आप अपने Avive ऐप को ओपन कीजिए, प्रोफाइल सेक्शन में आपको लेटेस्ट ट्वीट आया हुआ है आर्बिट्रम का, आपको सिंपली वहां पर क्या करना है, प्रूफ ऑफ डिजिटल फुटप्रिंट, जैसे आप लोगों ने Avive की प्रोफाइल मिंट किया था वेब 3.0, सेम आपको एक नेक्स्ट स्टेप लेना है ताकि आप सेकंड यूज केस या सेकंड जो Avive पार्टनर है उसका भी पार्टी, उसमें पार्टिसिपेट कर सके और उसका भी एक हिस्सा बन सके। जैसे बताया जा रहा है कि Avive के जो पार्टनर बनेंगे उनको कहीं ना कहीं पर रिवॉर्ड्स की बात भी की जा रही है, तो हो सकता है कि हम ही में से किसी का नाम हो और हम लोग कहीं ना कहीं पर रिवॉर्ड्स के लिए भी रेडी हो जाए। सो स्पेशली Avive के एप्लीकेशन को ओपन करके प्रोफाइल सेक्शन में जाना है। प्रोफाइल सेक्शन में जब आप जाते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन है पीओडीएफ का, प्रूफ ऑफ डिजिटल फुटप्रिंट का। क्लिक कीजिए, वॉलेट को अपने कनेक्ट कीजिए, चाहे मेटामास्क वॉलेट है चाहे ट्रस्ट वॉलेट है, और एक बार अपनी एक प्रॉपर पीओडीएफ एनएफटी को भी मिंट कर लीजिए। सो ये है दोस्तों अभी तक के latest development updates. Thank you so much, but please keep it in mind you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to trade in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.